jujutsu kaisen के नए चैप्टर के स्पॉयलर्स आ चुके हैं और इसमें बहुत सारी चीज़ें हुई हैं और हमेशा की तरह हर चैप्टर में ही कुछ ना कुछ शॉकिंग तो होता ही है, तो इस चैप्टर में भी कुछ ना कुछ शॉकिंग होना तो है ही। जैसे कि sukuna का डोमेन एक्सपेंशन वापस आ चुका है और यूजी अपना एक पैर खो चुका है। अब पता नहीं क्या होगा आगे चल के, लेकिन शुरुआत कर लेते हैं चैप्टर नंबर 258 की। चैप्टर की शुरुआत होती है जहाँ पे नरेटर हमें बता रहा है कि दो ब्लैक फ्लैशेस हिट करने के बाद भी गोजो ने अपनी रिवर्स कर्स टेक्निक को सर्किट बिल्ड कर लिया था क्योंकि वो अवेकन स्टेट में था। लेकिन sukuna यहाँ पे नहीं कर पा रहा है क्योंकि यहाँ पे फ़र्क है, क्योंकि गोजो को सिर्फ दो ब्लैक फ्लैशेस हिट हुए थे, लेकिन यहाँ पे सात ब्लैक फ्लैशेस हैं वो sukuna को हिट हुए हैं। उसको काफ़ी ज़्यादा डैमेज हुआ है, इस वजह से वो जल्दी अपना जो रिवर्स कर्स टेक्निक है वो बिल्ड नहीं कर पा रहा है। और ये जो सात ब्लैक फ्लैशेस थे ना, वो sukuna और मेगुमी के सोल के बीच के रिलम में मारे गए थे, जिस वजह से sukuna और मेगुमी के बीच का जो कनेक्शन था सोल का वो भी ढीला हो रहा था। और तभी sukuna अपनी डोमेन एक्सपेंशन का यूज़ करता है जिसका नाम है मैरेवोलेंट श्राइन। और यहाँ पे किंग वर्ड का यूज़ sukuna के लिए करते हुए कहा जा रहा है कि किंग का डोमेन एक्सपेंशन वापस आ चुका है, sukuna अपना डोमेन एक्सपेंशन वापस ला चुका है और इसकी वजह से आसपास की चीज़ें स्लैश होने लगती हैं। जैसा कि हमने शिबुया में भी देखा था, लोग कट रहे थे, चीज़ें कट रही थी, मर रहे थे लोग, और इसी तरीके से यहाँ पे भी हो रहा है। sukuna ने इससे पहले काफ़ी ज़्यादा ब्लैक फ्लैशेस, बाइंडिंग और वॉच जैसे अटैक्स को सहा और इसके बाद भी गोजो, माकी, यूता मोस्टली वो सबसे ही लड़ रहा है, लेकिन फिर भी सबसे लड़ने के बाद और डैमेज को सहने के बाद वो अपना डोमेन एक्सपेंशन गेन फिर भी कर लिया उसने। तो फ्लैशबैक में हमें दिखाया जा रहा है कि हकारी कहता है कि आरसीटी रिवर्स कर्स टेक्निक को लर्न करना काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जैसे कोई ओपोनेंट डोमेन एक्सपेंशन का यूज़ करता है तो उसे काउंटर मेजर कैसे करना है। और तभी चोजो कहता है कि अगर आरसीटी की बात है तो जैसे तैसे वो और यूजी तो मैनेज कर सकते हैं, लेकिन यूजी सोचता है कि कैसे कर सकते हैं वो, उसको कुछ भी नहीं पता, उसको समझ में कुछ भी नहीं आ रहा है यहाँ पे। और यहीं पे चोजो पूछता है कि जब हम आरसीटी का यूज़ करेंगे तो ऑलरेडी पहले से ही ब्लड का लॉस तो हो ही रखा होगा, तो हमें अपनी बॉडी को रीजनरेट करते वक्त उस ब्लड लॉस का कंपनसेट कैसे करेंगे। और तभी शोको कहती है कि शोको अपनी कर्स एनर्जी को ही ब्लड में कन्वर्ट कर लेती है, लेकिन हकारी और यूता को इस चीज़ का कोई भी आइडिया नहीं है कि वो किस तरीके से कर लेते हैं, उनका ऑटोमेटिक हो जाता है। और चोजो कहता है कि उसकी बॉडी तो अलाउ करती है कि वो कर्स एनर्जी को ब्लड में कन्वर्ट कर सके, और यूजी अगर अपने रिमेनिंग ब्रदर को कंज्यूम कर ले तो उनकी भी कर्स टेक्निक, उनकी प्रॉपर्टीज़ और फाइटिंग टेक्निक्स को जितनी भी स्किल्स उनके पास है वो यूजी के पास आ जाएंगी। तो चोजो कहता है कि आरसीटी जो है वो कर्स एनर्जी में जो कंज्यूम होगी वो काफ़ी ज़्यादा लार्ज अमाउंट की होती है और चोजो और यूजी को तो इसको यूज़ करने में कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि जो उनकी बॉडी है वो ऑलरेडी स्पेशल है, तो उनको ये चीज़ यूज़ करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। चोजो यूजी को बोलता है कि तुम किसी के साथ पेयरिंग कर लो जिसको आरसीटी आती हो, और वो जिसके साथ पेयरिंग करेगा उसके साथ बॉडी स्वैपिंग ट्रेनिंग करना शुरू कर दे। लेकिन यूजी कंफ्यूज हो रहा है कि उसको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है यहाँ पे, और तभी यूई यूई रिवील करता है कि उसकी जो कर्स टेक्निक है वो किसी भी ह्यूमन बीइंग की सोल को स्वैप कर सकती है। बेसिकली किसी की बॉडी के साथ किसी और की सोल को वो बदल सकती है। और तभी कुसाकाबे कहता है कि जब से sukuna ने यूजी की बॉडी को टुक ओवर किया है, कि मतलब जब से sukuna यूजी की बॉडी में था तब से यूजी की जो बॉडी है वो किसी भी टेक्निक को यूज़ करने के लिए प्रिपेयर हो चुकी है। वो कोई भी टेक्निक अब यूज़ कर सकता है और इजीली उस टेक्निक को सीख भी सकता है, क्योंकि अब उसकी जो बॉडी है वो एक स्पेशल ग्रेड की हो गई है। तभी कुसाकाबे और यूजी बॉडी स्वैप कर लेते हैं ताकि कुसाकाबे यूजी की बॉडी को कर्स एनर्जी मैनिपुलेशन और सिंपल डोमेन यूजी की बॉडी को सिखा सके। और उसी के बाद प्रेजेंट में यूजी अपना सिंपल डोमेन यूज़ करता है और एक प्रोटेक्शन लेयर बन जाती है, क्योंकि sukuna की डोमेन इनकम्प्लीट होती है, इस वजह से वो सिंपल डोमेन यूज़ कर पाता है और sukuna का ये डोमेन ज़्यादा देर तक यूज़ नहीं कर सकता। अब उसके पास इतनी ज़्यादा पावर है नहीं, और जिसके पास कर्स एनर्जी नहीं है माकी को, वो उसको भी टारगेट नहीं कर पाता, क्योंकि sukuna की बॉडी ना अब तक बहुत ज़्यादा लड़ चुकी है, अब उसके पास इतनी एनर्जी नहीं बची है, इस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा लोगों पे अटैक नहीं कर सकता, किन्हीं गिनी चुने पर ही अटैक कर सकता है। और यहीं पे ही sukuna सिर्फ निन्यानवे सेकंड तक ही डोमेन एक्सपेंशन का यूज़ कर सकता है। अब सबको निन्यानवे सेकंड तक ना किसी भी तरीके से अपने आप को प्रोटेक्ट ही करना पड़ेगा। और तभी यूजी का जो सिंपल डोमेन है वो क्रैक होने लगता है, क्योंकि sukuna के स्लैशेस जो हैं वो उस पर हिट करने लगते हैं और स्लैशेस की वजह से यूजी का एक पैर कट जाता है।
भाई मतलब sukuna कितना ही ताकतवर हो सकता है यार, सोचो तुम लोग उसको बिल्कुल भी हिट नहीं कर पा रहे हो, लेकिन उसने एमसी का पैर ही काट दिया। मतलब एमसी का पैर ही कट गया, इंसान की आधी पावर पैर के अंदर ही होती है और उसने वही काट दिया।
और उसी के बाद स्लैशेस अचानक से रुक जाते हैं और यूजी भी ये नोटिस करता है कि स्लैशेस क्यों रुक गए।
और तभी sukuna अपना फूगा टेक्निक यूज़ करना शुरू कर देता है।
अगर तुम्हें याद हो तो ये फूगा टेक्निक वो पावरफुल टेक्निक है जिससे उसने जोगो को मारा था। काफ़ी ज़्यादा आइकॉनिक अटैक है ये sukuna का, जो कि sukuna अब यहाँ पे यूज़ करने वाला है। इतना पावरफुल अटैक है जिसने जोगो को एक ही बार में हरा दिया था, तो सोचो अगर यूजी का यहाँ पे क्या होने वाला है।
और यहीं पे चैप्टर का एंड हो जाता है। अब sukuna ने फूगा टेक्निक का यूज़ करना चालू कर दिया है। यूजी का एक पैर कट गया है, तो क्या यूजी आरसीटी का यूज़ करने वाला है ताकि उसकी बॉडी जो है वो रिगेन कर सके? अब ये तो हमें अगले चैप्टर में पता चलेगा कि क्या होने वाला है। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। Bye bye.